BBTChannel पे आपका स्वागत है। साथियों, बहुजन समाज पार्टी 2007 की तरह 2022 के उत्तर प्रदेश के चुनाव में ब्राह्मण दलित गठजोड़ का प्रयोग एक बार फिर करने जा रही है। आइए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहेगा, इसमें आवश्यक बातें बताई जाएंगी। साथियों, आगामी 23 जुलाई को भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या से बहुजन समाज पार्टी का ब्राह्मण सम्मेलन स्टार्ट होगा। यह प्रथम चरण होगा। इस प्रथम चरण में 23 से लेकर 29 जुलाई तक 6 जिलों में लगातार ब्राह्मण सम्मेलन किया जाएगा। अब आपको पता है कि बसपा का सम्मेलन हो तो बसपा के कार्यकर्ता तो रहते रहते हैं, लेकिन इन सम्मेलनों का नाम ब्राह्मण सम्मेलन होगा, भाईचारा सम्मेलन होगा। इसमें कोशिश ये की जाएगी कि इसमें ब्राह्मण समाज की उपस्थिति अधिक हो। इस सम्मेलन का उद्घाटन बहुजन समाज पार्टी के राज्यसभा मेंबर और जनरल सेक्रेटरी श्री सतीश मिश्रा करेंगे। यह जिम्मेदारी सतीश मिश्रा जी को दी गई है कि वो ब्राह्मण समाज से आते हैं और ब्राह्मण समाज के लोगों को, ब्राह्मण समाज के तमाम जो बहुजन समाज पार्टी के प्रेमी हैं, उनको इकट्ठा करें और उनको इकट्ठा करके बहुजन समाज पार्टी से उनको जोड़ें। अब यहाँ यह विचारणीय प्रश्न है कि योगी राज में पिछले 4 सालों में जिस तरह से ब्राह्मण समाज की उपेक्षा हुई है, जिस तरह से ब्राह्मण समाज को प्रताड़ित किया गया है, तो उसकी नाराज़गी का फायदा बहुजन समाज पार्टी उठाना चाहती है। यह प्रयोग एक बार 2007 में सफल भी हुआ था। उसी प्रयोग को 2022 के चुनाव में बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती जी दोहराना चाहती हैं। बताया गया है कि इस तरह से ब्राह्मण समाज का भाईचारा सम्मेलन बहुजन समाज पार्टी अन्य समस्त उत्तर प्रदेश के जिलों में आयोजित करेगी। लेकिन जो ये प्रथम चरण है, इसमें अयोध्या से 23 तक जुलाई को शुरू होगा और लगातार अगल बगल 6 जिलों में यह सम्मेलन किए जाएंगे। 29 तक ये समाप्त किया जाएगा। यह ब्राह्मण सम्मेलन का प्रथम चरण होगा। इसके बाद कई चरणों के प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं और जिसमें ब्राह्मण सम्मेलन जोड़ के यह संदेश देने की कोशिश की जाएगी कि बहुजन समाज पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो ब्राह्मण समाज को हिस्सेदारी, इसके साथ-साथ उनका सम्मान भी सुरक्षित रखेगी और ब्राह्मण समाज का पूरा सम्मान सुरक्षा बहुजन समाज पार्टी में, अ, बना रहेगा।
मायावती जी ने अभी जो 2022 की तैयारी शुरू कर दिया है, उन्होंने अपने तमाम कोऑर्डिनेटरों को इधर से उधर बदला है और बूथ स्तर पे जाके बहुजन समाज पार्टी के जो मेन विंग है और बहुजन समाज पार्टी की जो भाईचारा कमेटी है उसको रिवाइज करके जहां बन गई है या सुसुप्तावस्था में है उसको जागृत करके और जहां नहीं बनी है उसको अगस्त तक तत्काल कंप्लीट कराने के लिए उन्होंने निर्देश दिया है। इस प्रकार अब ये देखना यह है कि satish chandra mishra जी ब्राह्मण समाज को कितना बहुजन समाज पार्टी के साथ जोड़ पाते हैं या ब्राह्मण समाज जो उत्तर प्रदेश का है बहुजन समाज पार्टी के साथ कितनी किस हद तक जाता है। अब ये भी हो सकता है कि ब्राह्मण समाज अगर बहुजन समाज पार्टी के साथ चला जाता है तो इस प्रदेश का स्थिति थोड़ा बदल जाएगी और बहुत उत्तर प्रदेश के अंदर भाजपा को तो नुकसान काफ़ी होगा ही होगा। बहुजन समाज पार्टी 2022 के चुनाव में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकती है। बस साथियों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.